जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, सबसे पहले आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि ईश्वर आपको बुराइयों से बचाए और अच्छाइयों के संपर्क में आपको रखे, आपके घर में सुख समृद्धि आए और खुशी आए। मेरे प्रिय दर्शकों, आज हम बात करेंगे सिंह राशि वालों के लिए 2023 कैसा रहने वाला है, इनके स्वास्थ्य कैसा रहेगा, कैरियर कैसा रहेगा, आने वाला समय पूरा साल 2023 सिंह राशि वालों के लिए कैसा रहेगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं सिंह राशि वाले का जो स्वभाव कैसा होता है, दिखने में कैसे होते हैं। देखिए, सिंह राशि के व्यक्ति व्यक्तित्व बहुत शानदार होता है। इनका व्यक्तित्व इनकी राशि के प्रतीक चिन्ह शेर के समान होता है। आपके राशि का स्वामी सूर्य बनता है और सिंह राशि के लोगों के स्वभाव में नेतृत्व का गुण जन्मजात में होता है। ये लोग निडर, साहसी और दृढ़ निश्चयी होते हैं। ये लोग एक राजा की तरह जिंदगी जीने में यकीन रखते हैं। इनका व्यक्तित्व बेहद जोशीला और आकर्षण होता है। ये लोग बेझिझक अपनी बात सबके सामने रखते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल इनका बहुत तेज होता है और अपने फैसलों पर अड़े रहते हैं। इनके अनोखे अंदाज की वजह से लोग इनके प्रति बहुत जल्दी आकर्षित हो जाते हैं। ये लोग सच्चे दोस्त साबित होते हैं। स्वभाव में ये लोग बहुत ईमानदार भी होते हैं। गुस्सा थोड़ा ज्यादा होता है। कैरियर 2023 में सिंह राशि वालों के लिए कैरियर कैसा रहेगा? देखिए, यह वर्ष कैरियर के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण रहेगा। दसम भाव से दसम भाव पर स्थित राशि स्वामी शनि जो है कि 17 जनवरी से आपके सातवीं भाव पर गोचर करेंगे। व्यापारिक अवस्थाओं के लिए नई योजनाओं को साकार करने में आपकी बहुत जल्दी मदद भी करेंगे। अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति का गोचर मेष राशि यानी आपके भाग्य जो है भाग्य भाव में होगा। देवगुरु बृहस्पति आपके व्यापार और नौकरी में कुछ नई उपलब्धियां को मिलने का संकेत करते हैं। इस साल आप किसी के साथ साझेदारी में कोई नया व्यापार शुरू कर सकते हैं। इस साल आपके गुप्त शत्रु आपके सामने पूरी तरह से परास्त होंगे। सिंह राशि के जो जातक नौकरी में है उनको अपनी नौकरी में भरपूर मान सम्मान जरूर मिलेगा। परिवार, देखिए सिंह राशि वालों का परिवार कैसा रहेगा इस साल। देखिए, सिंह जातकों के परिवार में इस वर्ष सामंजस्य बना रहेगा तो कभी-कभी परिवार में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ राशि से सातवें भाव पर शनि वैसे परिस्थितियों को बेहतर रखेंगे, लेकिन कभी-कभी सामंजस्य बनाए रखने की जरूरत आपको होगी। अप्रैल तक अष्टम भाव में शनि पारिवारिक जीवन को बेहतर बना रहे हैं। अप्रैल के बाद बृहस्पति योग कारक होंगे। संतान भाव पर उनकी दृष्टि संतान की इच्छा रखने वाले दंपतियों के लिए सहायक सिद्ध हो सकती है। 2023 में स्वास्थ्य सिंह राशि वालों का कैसा रहेगा? देखिए, इस वर्ष सिंह राशि के जातकों को स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां कम रहेगी। छठे भाव के स्वामी शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में गोचर करेंगे और शनि का यह गोचर स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों की समाप्ति का संकेत देता है। अष्टम भाव में स्वराशि के बृहस्पति किसी पुरानी स्वास्थ्य की समस्या से छुटकारा मिलने का संकेत करते हैं, लेकिन अप्रैल के बाद कुछ सावधानियां आपको रखनी चाहिए जिससे कि पुरानी कोई बीमारी फिर से आपको परेशान न करे। आर्थिक स्थिति, आर्थिक मामलों में यह वर्ष बेहतर रहने वाला है। कुछ आकस्मिक लाभ की संभावनाएं इस वर्ष आपकी बनेगी। अष्टम भाव पर अप्रैल तक विराजित देव गुरु बृहस्पति और उसके पश्चात नवम भाव में बृहस्पति और राहु का गोचर कुछ आकस्मिक धन लाभ का संकेत मिलने की संभावना का संकेत मतलब करता है। आपके लाभ भाव और द्वितीय भाव के स्वामी बुध इस वर्ष आपके लाभ और खर्चों में संतुलन बनाकर रखने वाले हैं। किसी ऐसी जगह पर निवेश कर सकते हैं जिसमें भविष्य में आपको कुछ बड़ा लाभ हो सके। परीक्षा प्रतियोगिता कैसा रहेगा 2023 में सिंह राशि वालों के लिए? देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में जो जातक उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं वे अप्रैल तक अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कम कर पाएंगे। अप्रैल के साथ जब तक देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि उनके पंचम भाव पर होगी तब वे अपनी पढ़ाई पर विशेष ध्यान दे पाएंगे। जो जातक उच्च शिक्षा के लिए बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए यह वर्ष वरदान साबित हो सकता है, बहुत अच्छा रहेगा। 2023 में सिंह राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए ताकि उनका सारा वर्ष अच्छा जाए? देखिए, सिंह राशि वाले सूर्य को मजबूत बनाने के लिए नित्य सूर्य को जल चढ़ाए, आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ करें, रविवार के दिन सूर्य देव की विशेष पूजा करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें और गुड़ आदि का दान करते रहें, निर्धन व्यक्तियों की मदद करें, पिता की सेवा करें। ऐसे करने से सूर्य शुभ होता हुआ नजर आएगा और आपको पूरे वर्ष 2023 में सूर्य जो भगवान का आपको पूरा फल मिलेगा, आपका अच्छा रहेगा। तो मेरे प्रिय दर्शकों, अगले वीडियो में बताऊंगा कन्या राशि वालों के लिए 2023 कैसा रहेगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप देख पाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय भैरव बाबा की।